राधे कृष्णा आप सभी को राधे राधे। बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से मेरे चैनल पे। इस बारी करवा चौथ के दिन भद्राकाल लग रहा है और भद्राकाल के समय हमें ये पूजा विधि नहीं करनी होती है, तो हम शुभ मुहूर्त में कब और कैसे ये पूजा विधि करेंगे लेके आई हूँ पूरी जानकारी आप सभी के साथ अपने इस वीडियो में। इस बारी करवा चौथ 20 अक्टूबर 2024 को दिन रविवार को पड़ रहा है और ये भद्राकाल जो है ये सुबह के समय है छः बज के चौबीस मिनट से छः बज के छियालीस मिनट तक। तो इस समय पूजा नहीं की जाती, पूजा पाठ हम नहीं करते हैं। करवा चौथ की पूजा में जब हम सरगी लेते हैं तो सुबह चार बजे हम नहा धो के अपनी पूजा कलश स्थापना करके हम ये पूजा विधि करते हैं और सरगी लेते हैं। तो उस समय तक हमारी ये पूजा सुबह की हो चुकी होगी, तो भद्राकाल से कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। और शाम के समय जब हम ये पूजा करेंगे, कथा करेंगे, तो उसका शुभ मुहूर्त क्या है वो भी मैं आपको बता रही हूँ। चौथ की पूजा करने का जो शुभ मुहूर्त है वो है पाँच बज के छियालीस मिनट से सात बज के दो मिनट तक। तो शाम के समय हमें ये पूजा करनी है और इस पूजा में हमें करवा फेरने की रस्म, थाली फेरने की रस्म, सुहाग लेने की और सुहाग विधि देने की जो रस्म होती है वो सारी विधि मैं आप सभी के साथ शेयर कर रही हूँ। जो महिला पहली बार ये करवा चौथ की पूजा करती है उनके मईके से, पीहर से सब सिंदारा आता है। तो सिंदारा उसे कहा जाता है जिसमें सुहाग का सब सामान होता है, सासू माँ का सुहाग का सामान और लड़की का सब सुहाग का सामान और साथ में कपड़े और मीठे करवे। तो मीठे करवे ज़रूर आते हैं। तो यहाँ पे ग्यारह इक्कीस इक्यावन के करके ये करवे आए जाते हैं जो पहली बार ये सब सुहागन महिलाओं को दिए जाते हैं। तो मीठे करवे ज़रूर आते हैं मईके से। और यहाँ पे देखिए पहले से हम करवा चौथ का व्रत करते आ रहे हैं तो हमारे पास सब सामान ज़्यादातर होता है। तो ये तस्वीर जो है मेरे पास पहले से है तो मैं नई नहीं लेती, हर बारी मैं उसी से काम चलाती हूँ। अगर ये फट गई, पुरानी होगी तो तब आप नहीं ले सकते, नहीं तो आप पहले वाली तस्वीर का ही प्रयोग कर सकते हैं। पूजा की थाली हमारी पहले वाली हो जाती है और हमारा जो करवा होता है पीतल का उसको भी हम रख सकते हैं, नहीं तो आप मिट्टी वाला करवा हर साल नया लेंगे। तो यहाँ पे पूजा करने के लिए हमने एक चौकी ली है जिस पर लाल कपड़ा बिछाया है, करवा माता की तस्वीर शिव पार्वती माता के साथ यहाँ पे गणेश जी की भी स्थापना की है। पूजा में सबसे पहले हम गणेश जी को तिलक लगाते हैं सिंदूर और अक्षत का। तो यहाँ पे रोली सिंदूर का अक्षत का तिलक लगा के शिव भगवान जी को हमने चंदन का टीका लगाया है और देवी माँ को हमने रोली का। और उसके बाद हमारे पास ये जो सिंदूर की दानी होती है ना, सिंदूर दान जिसे कहते हैं, जो सिंदूर की पेटी होती है इसी से सिंदूर लगाया जाता है। तो यहाँ पे हर वक्त की पूजा में हमेशा ये सिंदूर की पेटी को ज़रूर रखना चाहिए। साथ में मैंने यहाँ पे करवा माता को माला पहनाई है। अब हम यह करवे की स्थापना करें तो करवे की स्थापना के लिए यहाँ पे थोड़े से मैंने अक्षत की ढेरी रखी है जिस पे हम करवा रखेंगे। तो करवा मिट्टी का, पीतल का कोई सा भी हो आप वो ले सकते हो। तो आपके यहाँ पे अगर इसमें मिठाइयाँ रखते हैं तो मिठाइयाँ खिल खिलौने रखिएगा, नहीं तो इसमें जल भर के रखा जाता है। तो मैं यहाँ पे जल भर के रखती हूँ, जिस पे मैंने पहले स्वास्तिक बना लिया और कलावा बांध लेंगे। तो दो दोहरे के साथ हम इस पर कलावा बांधेंगे और इसमें हम जल डालते हैं। तो ये जोड़े के साथ रखा जाता है, तो दो जोड़े के साथ यानी कि मिट्टी के दो जोड़े के ले सकते हैं, नहीं तो आप यहाँ पे एक मिट्टी का और एक चीनी का जो मीठा करवा होता है उसको भी ले सकते हैं। आगे मैं आपको दिखाऊंगी कि मेरे पास मिट्टी का चीनी वाला कैसा करवा है। तो ये दो जोड़े के साथ हमेशा करवा रखा जाता है अपनी पूजा में। करवे के अंदर मैंने शुद्ध जल डाल के साथ में कच्चा दूध डाला है, हल्दी की गांठ डाली है, सुपारी डाली है, दक्षिणा डाली है, साथ में अक्षत डाल दिए। तो ये सारी चीज़ डाल के हमने इनका ढक्कन लगा दिया। ढक्कन लगाने के बाद इसमें मैं कलावा बांध रही हूँ। कलावा दो धोरे के साथ बांधते और ढक्कन के ऊपर हम थोड़े से अक्षत रख के इसके ऊपर हम मिट्टी का दीपक प्रज्वलित करेंगे। और मैंने आपको बताया कि जो करवा रखते हैं हम दो जोड़े के साथ रखते हैं, तो मिट्टी के जोड़े के साथ रख सकते हैं, नहीं तो चीनी का करवा रख सकते हैं, एक मिट्टी का और एक चीनी का। तो ये चीनी वाला जो करवा होता है वो हम सासू माँ को बायने के तौर पे देते हैं। तो जो श्रृंगार का सामान सासू माँ को देते हैं, उनके कपड़े और इनका श्रृंगार का सामान उसी के ऊपर रख के हमें ये चीनी वाला करवा सासू माँ के पैर छू के देने होते हैं करवा चौथ की पूजा के बाद। चीनी के करवे पे मैंने थोड़ा सा टीका लगाया क्योंकि इसको खाया जाता है बाद में, तो इसलिए थोड़ा सा टीका लगा के कलर कलावा बांध दिया। और इसको हमने भरना होता है तो भरेंगे हम खेल खिलौने पताशों से। तो यहाँ पे पताशे या खेल खिलौने से हम इसको भर देंगे। साथ में यहाँ पे दीपक प्रज्वलित कर लिया। अब हम यहाँ व्रत का संकल्प ले रहे हैं, तो व्रत का संकल्प जरूर लिया जाता पूजा करते समय। तो फूल लेंगे, कोई भी फूल लेंगे जिस पे हमने रोली, सिंदूर, अक्षत, दक्षिणा और कलावा थोड़ा सा जल के छींटे दे के व्रत की पूजा को पूर्ण करने के लिए हम गणेश जी का ध्यान करके हम इनको अर्पण करते हैं। ये फिर सुबह के समय सब सरगी जैसे लेते हैं, मैं भी अपने घर में सरगी लेती हूँ। तो ये सरगी जब मैं लेती हूँ उससे पहले मैं नहाती हूँ। नहाने के बाद अपने मंदिर की स्थापना करती हूँ, यानी कि जो करवा माता की तस्वीर होती है कलश की स्थापना करके ही मैं अपनी सरगी लेती हूँ। तो पूजा की सारी विधि मैं सुबह के समय भी करती हूँ और शाम के समय जब हम विशेष पूजा करते हैं, कथा करते हैं, तो उस समय हम श्रृंगार अर्पण जरूर करते हैं माता रानी को। तो श्रृंगार में जो भी हमने सोलह श्रृंगार लिए होते हैं वो देवी माँ को, करवा माता को अर्पण जरूर करना चाहिए। तो यहाँ पर हमने बिंदी सिंदूर अर्पण किया, चूड़ियाँ अर्पण किया और इनके हाथों में मेहंदी जरूर लगाते हैं। तो जितनी भी चीज़ें होती है ना वो माता को हम एक एक करके सारा श्रृंगार अर्पण करते हैं। तो इनको सुहागन की तरह पूरा तैयार करते हैं। तो ये जब सारी चीज़ें हम इनको अर्पण कर देते हैं ना, तो वो सारी चीज़ें हम बाद में सासू माँ को ये बायने में देते हैं। पूजा में हमें लाल फल ज़रूर रखने चाहिए। तो देवी माँ की पूजा कोई भी हम करते हैं ना, तो यहाँ पे करवा माता की पूजा कर रहे हैं तो लाल रंग वैसे भी माता का प्रतीक होता है, सुहाग की निशानी होती है, इसलिए लाल फल लिया जाता है। और जब हम ये पूजा संपन्न करते हैं तो जब हम अपनी सासू माँ को करवा का सब सामान से बायना देते हैं ना, तो ये लाल फल जो होते हैं, कोई भी आप फल लीजिएगा, अनार, सेब, तो वो आपकी झोली में ज़रूर देती है। तो इसलिए हम यहाँ पर लाल फलों को प्रयोग में लाते हैं करवा चौथ की पूजा में।
करवा चौथ की कथा सुनते समय हम अपने हाथ में अक्षत को ज़रूर रखेंगे, तो पीले अक्षत रखेंगे, साथ में एक जल का पात्र जिसमें मैंने कच्चा दूध रखा हुआ है, तो जल में थोड़ा सा कच्चा दूध मिला लिया गाय का, जिसमें दूर्वा डाल रखी है। तो ये जब हम कहानी सुनते हैं ना तो बीच बीच में थोड़ी थोड़ी हम इस जल के अंदर अपने अक्षत को डालते रहेंगे। तो जब रात्रि में चाँद निकलता है तो इन्हीं जल से, साथ में करवे वाले जल से हम चाँद को अर्घ दे के अपना व्रत को पूरा करते हैं। और जब ये अक्षत बच जाता है कहानी सुनने के बाद, तो इन अक्षतों को हम अपनी साड़ी के पल्लू में बांध लेंगे। तो ये साड़ी के पल्लू में बचे हुए अक्षत को बांधेंगे। और जब रात में चांद निकलता है, जब हम चांद को अर्घ देते हैं, जो हमने ये कलश ले रखा करवे में जो जल होता है, उसे हम जल को अर्घ देते समय इस अक्षतों को चंद्रमा को हमें अर्पण करना होता है। तो इसलिए इस अक्षतों को यहाँ पे रखा जाता है सुरक्षित, और रात्रि में जब चांद निकलता है तब हम इन्हें अर्पण करते हैं। चीज़ का ध्यान रखिएगा कि बचे हुए अक्षत को आप अपनी साड़ी के पल्लू में बांध के जब रात्रि में चांद निकलेगा तो उसे अर्घ दे के चंद्रमा को अर्पण करना होता है ये सारे अक्षत। और सबसे ज़रूरी होती है सुहाग विधि। तो करवा माता से सुहाग विधि ज़रूर ली जाती है पूजा में। तो यहाँ पे ये सिंदूर की पेटी होती है, तो सिंदूर दान जिसे कहते हैं, ये सिंदूर दान होता है जो शादी के समय जिसमें सिंदूर रख के लड़के के घर से लड़की के यहाँ आता है। तो शादी के समय ये सिंदूर से ही मांग भरी जाती है। तो यहाँ यूपी बिहार में ये बहुत ज़्यादा प्रचलित है, इसी से शादी होती है, तो इसलिए यहाँ पे सिंदूर दान पूजा में ज़रूर रखा जाता है। हम करवा चौथ की पूजा करते हैं, हरतालिका तीज की पूजा करते हैं, कोई भी सुहाग की पूजा करते हैं ना, तो इस विधि को ज़रूर किया जाता है। इसको सुहाग विधि कहा जाता है। तो करवा माता से हम सुहाग विधि कैसे लेंगे ये दिखा रही हूँ। तो अपनी साड़ी का जो पल्लू होता है, सीधे हाथ की तरफ से हम पल्लू लेंगे और इसको हम सात बारी देवी माँ करवा माता को अर्पण करते हैं अपना सिंदूर। तो ये सिंदूर हम करवा माता को अर्पण करने के बाद वही सिंदूर माता रानी की मांग से हम फिर अपनी मांग में भरते हैं सात बारी। तो ये सुहाग विधि की रस्म होती है और इसको करवा चौथ की पूजा में और किसी भी सुहाग की पूजा में ज़रूर किया जाता है। और यहाँ पे फिर एक रस्म ज़रूर की जाती है करवा चौथ की पूजा में, जिसे कहते हैं करवा फेरना। तो करवा फेरना है दो जोड़ों के साथ अकेले अगर आप कर रहे हैं पूजा तो आप अकेले अपने हाथ को इस तरीके से करिएगा, तो क्रॉस वाइज करिएगा सात बारी। तो इस तरीके से घुमाइएगा कि जो आपका करवा मिट्टी वाला वो आपकी तरफ आए और चीनी वाला जो हमने करवा माता के लिए रखा है वो करवा माता की तरफ ही रहे। तो इस तरीके से हम ये सात बारी घुमाते हैं अगर हम अकेले हैं। और किसी के साथ हम ये पूजा कर रहे हैं तो एक बारी वो घुमाएगा, जैसे थाली हम फेरते हैं ना सात बारी, बिल्कुल इसी तरीके से ये करवे को भी फेरा जाता है सात बारी। और सातवीं बार जब ये करवा आएगा तो आपका करवा आपकी तरफ आ जाएगा। तो इस तरीके से आप ये करवे को फेरिएगा। तो ये करवा चौथ की जो पूजा होती है इसमें थाली फेरने की रस्म अगर आपके यहाँ होती तो थाली फेरने से करिएगा, नहीं तो करवा इस तरीके से हम फेरते हैं।
पूजा के बाद बारी आती है सासू माँ के बायने की। तो सासू माँ का जो बायना होता है ना, उसको हमें कैसे निकालना वो दिखा रही हूँ मैं आपको। तो सासू माँ के बायने के लिए हमने ये साड़ी ली है जिसमें मैंने ब्लाउज, पेटीकोट और रुमाल रखा है। साथ में इस पर कलावा लपेट देंगे तो ये पांच चीज़ें हो जाएगी। साथ में सोलह सिंगार, तो सोलह सिंगार में आप पैरों के बिछुए भी ज़रूर रखिएगा, तो बिछुए ज़रूर दिए जाते हैं सासू माँ को। यहाँ पर हमने ये सारी चीज़ें रख ली और जो भी हमने खाना बनाया होता है वो खाना हम सासू माँ को देते हैं। अगर सासू माँ दूर रहती तो आप कोई भी ड्राई फ्रूट दे सकते हैं। और इस तरीके से हाथ ज़रूर फेरिएगा, यानी कि जल के छींटे दे के घुमा के आप यहाँ पे सासू माँ को ज़रूर दीजिएगा। और पहले इस बायने को भी हमने प्रणाम करना होता है, उनका आशीर्वाद लेना होता है, तो इस तरीके से बायना निकाला जाता है। और रात्रि की पूजा के लिए यहाँ पे मैं थाली तैयार कर रही हूँ। तो थाली देखिए कैसे तैयार करते हैं। यहाँ पे जो हमने कथा सुनते समय कलश लिया था कच्चे दूध का, उसको हम रखेंगे, साथ में इसमें दूर्वा रखेंगे, यहाँ पे श्रृंगार रखेंगे, साथ में मिठाइयाँ आपने जो भी ले रखे वो रखेंगे। तो ये सारी चीज़ें हम पूजा के लिए रखते हैं, जिसमें अक्षत रखेंगे। अक्षत रखना क्योंकि हमने चांद को अर्घ देना तो अक्षत ही अर्पण किए जाते हैं। साथ में यहाँ पे रोली सिंदूर रखेंगे और ये छन्नी जिससे हम चांद को देखते हैं, फिर पतिदेव को देखते हैं। और ये जो दीपक कलश पे जल रहा है उस दीपक को और साथ में कलश से, उसी कलश से, करवे के कलश से हम जल अर्पण करते हैं चांद को। हाँ, मैंने आप सभी के साथ कुछ नियमों के साथ ये पूजा विधि शेयर करी है करवा चौथ की। उम्मीद करती हूँ दोस्तों कि आपको मेरे ये पूजा पाठ के वीडियो पसंद आ रहे होंगे। वीडियो अच्छे लगते तो इनको लाइक ज़रूर करिएगा। आप सभी के साथ ऐसी मैं पूजा पाठ के और वीडियो लेके आ रही हूँ, तो जल्दी मिलती हूँ मैं आपसे एक और नए वीडियो में। तब तक के लिए बाय, टेक केयर, राधे कृष्णा।